Good evening class, welcome to AD Smart Classes. I am your English mentor Swati Tripathi. कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। चलिए फिर अपनी नेक्स्ट क्लास स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट क्लास हमारी है वोकैब से रिलेटेड। आज का हमारा टॉपिक है आज का हमारा टॉपिक है how to talk about liars and lying. Liars means जो झूठ बोलते हैं, the person who tells lies, जो पर्सन झूठ बोलते हैं उनके बारे में पढ़ेंगे और वो कैसे बोलते हैं, उनके टाइप्स क्या क्या होते हैं उसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो आज अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। हमारा फर्स्ट वर्ड है आज congenital liar. What is the meaning of congenital liar? तो कॉन्जेंटल हमारा वर्ड है। कॉन मीन्स होता है साथ में, टुगेदर, और जेंटल मीन्स होता है ओरिजिन, जेनेसिस। जो आपने पढ़ा होगा कई बार बुक्स की आपको स्टार्टिंग में दिया होता है जेनेसिस, मीन्स बुक का ओरिजिन कहाँ से हुआ है, इसकी स्टार्टिंग कहाँ से हुई है, इसका जो बिकम अपना एग्जिस्टेंस में आया ये कहाँ से आया उसके बारे में पढ़ते हैं। तो जैसे आपने पढ़ा होगा कई बार डॉक्टर्स भी होते हैं आपके जेनेटिक्स के डॉक्टर, जो हेरिडिटी के बारे में पढ़ते हैं। हेरिडिटी क्या होती है? हेरिडिटी होती है जो पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग में जो भी चीज़ें ट्रांसमिट होती हैं उसको बोलते हैं हेरिडिटी। और जेनेसिस क्या हो जाएगा, जहाँ से आपका चीज़ों का ओरिजिन हुआ है, चीज़ों का ओरिजिन कहाँ से हुआ उसके बारे में जो पढ़ते हैं उसको बोलते हैं जेनेसिस। तो कॉन्जेंटल क्या हो जाएगा, जो चीज़ें टुगेदर, कॉन मीन्स टुगेदर। जैसे कॉन्ग्रेंस पढ़ा होगा आपने, कांग्रेस है, कॉन्ग्रुएंस है, जैसे आपने ट्राइंगल्स में पढ़ा होगा कॉन्ग्रुएंसी होती है ना ट्राइंगल्स की, तो वो क्या होती है, साथ में ही होती है ना चीज़ों को लेके। और जेनाइटल मीन्स जो बाय बर्थ होता है, जो बाय बर्थ चीज़ें आपके साथ में चलती है उसको क्या बोलते हैं, कॉन्जेनिटल। मीन्स जैसे कि ये आपसे बोल दिया जाए he was known among his friend as a congenital liar, means इसका क्या हो जाएगा, ऐसे लायर की तरह वो अपने फ्रेंड्स के सामने है कि उसका नेचुरल है ये चीज़, उसके साथ बाय बर्थ है झूठ बोलना, ये जो उसकी हैबिट है ये उसके साथ बाय बर्थ चल रही है। Unable to speak the truth, उसको नहीं पता कि सच कैसे बोला जाए, वो नहीं जानता है कि हम सच को कैसे बोलेंगे। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, he was known as a congenital liar, means वो चीज़ उसके साथ बाय बर्थ चल रही है। जैसे आपने वर्ड पढ़ा होगा कॉन्ग्रुएंस, मीन्स होता है हार्मनी आपके अंदर। अगर आप पढ़ते हैं कॉन्ग्रुएंसी, कई बार आपने ट्रायंगल में पढ़ा होगा, आपको दो ट्रायंगल दिए जाते हैं, जैसे कि एबीसी के फॉर्म में एक ट्रायंगल दे दिया गया, दूसरा ट्रायंगल आपको पी आर क्यू के फॉर्म में दे दिया गया। तो आपसे बोला जाता है ना इन दोनों ट्रायंगल की आपको कॉन्ग्रुएंसी प्रूव करनी है, तो मीन्स कॉन्ग्रुएंसी क्या हो जाएगी, आपको एक रूपता प्रूव करनी है, उस टाइप से हो जाएगा। तो कॉन मीन्स, आप जब भी कॉन वर्ड देखेंगे तो कॉन मीन्स क्या हो जाएगा आपका, एक साथ, टुगेदर। कांग्रेस देखा ना, कांग्रेस पार्टी जो है आपकी, मीन्स एक साथ चलना। यहाँ पे हम पॉलिटिकल पार्टी की बात नहीं कर रहे, हमारे लिए दोनों तीनों पार्टी एक जैसी है, बट हम अपना बात को डिस्कस करें कि कॉन मीन्स होता है साथ में, और जेंटल मीन्स क्या हो जाएगा आपका, बाय बर्थ। चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट वर्ड की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट वर्ड हमारा chronic liar. What is the meaning of chronic?
क्रॉनिक का मीन्स क्या होता है? आपने कई बार सुना होगा, अमित शाह ने भी कहा है कि क्रोनोलॉजी को समझिए। तो क्रोनोलॉजी मीन्स क्या हो जाता है? टाइम पीरियड। क्रोनो जो है आपका वर्ड किससे रिलेटेड है? टाइम से रिलेटेड है। कई बार आपको क्वेश्चंस में भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जीएस के पार्ट में आता है कि आपको इन एम्प्रेस को, फॉलोइंग एम्प्रेस को किसमें लगाना है? क्रोनोलॉजी ऑर्डर में लगाना है। What is the meaning of chronology order? अगर आपको हिंदी नहीं दिया तो आप कैसे समझोगे कि क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर है क्या? उसका मतलब हो जाएगा आपका क्रोनो मीन्स क्या हुआ? क्रोनस मीन्स होता है आपका टाइम। क्रोनस मीन्स आपका क्या हो जाता है? टाइम। क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में पुट करने का मीन्स है कि कौन सा एम्परर ने पहले राज्य किया है, उस हिसाब से वन टू थ्री। मीन्स अगर 1928 है, 1929, आफ्टर that 19, इस टाइप से देना, इसको बोलते हैं क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में पुट करना। एक वर्ड आपने यहाँ से सुना भी होगा, anachronism. Anachronism, what is the meaning of ana? Ana का मीन्स क्या हो जाएगा? एना का मीन्स होता है नेगेटिव और क्रोन का मीन्स क्या होता है? क्रोनस का मीन्स टाइम। जो चीज़ जहाँ पर होनी चाहिए, मीन्स अगर कोई चीज़ पास्ट में होनी चाहिए वो फ्यूचर में है, और फ्यूचर में होनी चाहिए वो पास्ट में, तो क्या हो जाएगा, उसको क्या बोलेंगे? एनाक्रोनिज्म। मीन्स जो चीज़ जहाँ पर होनी चाहिए वो चीज़ वहाँ पर पुट नहीं है, उसको बोलते हैं आपका एनाक्रोनिज्म। और जिस चीज़ को आप क्रोनोलॉजिकल लगाते हैं उसको बोलते हैं क्रोनिज्म। तो ये क्रॉनिक लायर क्या हो जाएगा? ऐसा लायर जो हमेशा क्या है, टाइम से ही हमेशा के लिए वो लायर ही बन के रह गया है, उसको किसी से भी बात नहीं करनी, वो लायर ही है। He is a chronic liar, वो एक ऐसा लायर है जो समय से लायर ही है हर टाइम से। Always making up stories that are not true, वो हमेशा ऐसी स्टोरीज बनाता है जो क्या है, ट्रू नहीं होती है, जिनसे कोई भी किसी चीज़ का रिलेशन नहीं होता। तो क्रॉनिक मीन्स क्या हो जाता है आपका? टाइम हो जाता है। और ये किससे रिलेटेड हो जाता है आपका? क्रोनोलॉजिकल, एनाक्रोनस। ये आपका सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड जीएस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी हो जाता है, इसलिए वीडियो को बिल्कुल भी स्किप आप नहीं करेंगे और आप फुल वीडियो देखेंगे। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं आपका। नेक्स्ट है आपका पैथोलॉजिकल ऑर्डर। हमने अपनी लास्ट प्रीवियस क्लासेस में पढ़ा है, पैथ मीन्स क्या होता है? डिजीज या सफरिंग। क्या होता है? डिजीज मीन्स बीमारी, सफरिंग मीन्स कष्ट होना। जब आपको कोई कष्ट होता है तो भी आप पैथोलॉजी से ही वर्ड एक बनता है सिंपैथी। तो यहाँ पे देखते हैं पैथोलॉजिकल लायर मीन्स ऐसा लायर जिसको क्या है, पैथोलॉजिकल लायर मीन्स उसको बीमारी है, इस चीज़ की हैबिट पड़ चुकी है, एक तरह से आप कह चुके हो हैबिचुअल हो चुका है। जो आपका लायर हैबिचुअल हो चुका होता है, उस चीज़ को उसकी हैबिट पड़ चुकी है, उसको क्या बोलते हैं? Pathological liar. He is known around town, वो टाउन में किस नाम से जाना जाता है? As a pathological liar. Means ऐसा झूठिया व्यक्ति के नाम से जिसको हैबिट पड़ चुकी है झूठ बोलने की, उसको मैटर नहीं करता इससे हमें क्या मिलेगा, इसका क्या कॉन्सिक्वेंसेस होंगे, कौन हर्ट होगा नहीं होगा, उसके पीछे कोई इंटेंशन भी नहीं होता, कोई रीज़न नहीं होता। उसने बोल दिया, उसने क्यों बोला है आपका उसको इससे फ़र्क भी नहीं पड़ता है कि क्यों उसने आपको ये चीज़ बोली है। उससे रीज़न पूछोगे तो क्यों बोला, तो वो कहेगा पता नहीं। मीन्स उसका क्या है, उसकी वो चीज़ हैबिट में बन गई है। हैबिट में मीन्स हमेशा वही करना है, क्यों करना वो नहीं पता। तो क्या हो जाएगा, he is known around town as a pathological liar, unable to resist wearing elaborate falsehood. मतलब यहाँ पे क्या कह रहे हैं आपको, अनेबल बोल रहे हैं, उसको नहीं पता है कि उसने ऐसा क्यों बोला है। इनटू एवरी कन्वर्सेशन, उसने हर कन्वर्सेशन में ये चीज़ बोलनी है, बट क्यों बोलनी है उसको इसका रीज़न नहीं पता है। नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस आपका अनकॉन्शियसनेबल, आपने पढ़ा होगा अनकॉन्शियस, और एक पढ़ा होगा आपने वर्ड अनकॉन्शियसनेस। अन आपका कॉन्शियस मीन्स क्या हो जाता है, कॉन मीन्स क्या होता है, कॉन मीन्स टुगेदर, और साइंस मीन्स क्या होता है, नॉलेज होना। साइंस किससे बना है, नॉलेज से बना है वर्ड। तो ये क्या हो जाएगा, ऐसी नॉलेज जो आपके साथ में चल रही है, मतलब आपका दिमाग जो है, आपका सब कॉन्शियस माइंड आपको बोलता है कि ये चीज़ राइट है और ये चीज़ रॉन्ग है। ये जब आपके दिमाग में हिट करता है उसको बोलते हैं कॉन्साइंस। क्या बोलते हैं, कॉन्साइंस बोलते हैं। जब आपका दिमाग, आपका माइंड आपको अलाउ करता है ये चीज़ सही है, ये चीज़ राइट है, उसको बोलते हैं कॉन्शियस, कॉन्साइंस। और आपका एक वर्ड होता है कॉन्शियस। कॉन्शियस मीन्स क्या हो जाता है, कॉन्शियस मीन्स आपको फैक्ट और जो आपके आपको सही गलत समझ में आने लगता है, आप फैक्ट को समझने लगते हो, नहीं यहाँ पर ये चीज़ ऐसी नहीं होगी। कॉन्शियस क्या आपको अलाउ कर रहा है कि सही और गलत में, और कॉन्शियस क्या कर रहा है, आपको अलाउ नहीं कर रहा, आपको फैक्ट बता रहा है, अच्छा ये चीज़ यहाँ पर हो सकती है। इसीलिए आपने एक बुक भी शायद सुनी होगी, काफ़ी फेमस बुक है, the power of subconscious mind. तो सबकॉन्शियस, कॉन्शियस मीन्स क्या होता है, आपका जो अवचेतन मन है वो आपको सही गलत के बारे में अलाउ करता है। तो उस बुक में क्या बताया गया आपको, उस बुक में ये बताया गया जो भी चीज़ आप चाहते हो, जो भी करना चाहते हो, जो बनना चाहते हो, वो आप बन जाते हो। तो क्या हो जाएगा, कॉन्शियस मीन्स आपका, आपका चेतन मन आपको अलाउ करता है कि आप ये चीज़ सही है गलत है। हर किसी को पता होता है चीज़ें सही है गलत है, वो हमारे दिमाग में हिट करती है। तो ये हमारा कॉन्शियस माइंड होता है, ये हमें फैक्ट्स बताता है ये चीज़ें सही हैं या गलत हैं। चलिए चलते हैं हमारा नेक्स्ट वर्ड की तरफ मूव करते हैं, ग्लिब। ग्लिब मीन्स क्या होता है, ग्लिब मीन्स एक तरह से आप कह सकते हो इम्प्रॉम्प्टू, विदाउट प्रिपरेशन, मतलब हमें कुछ भी बोलना है, आए क्लास में और आके बोल दिया विदाउट एनी प्रिपरेशन, कोई भी हमने तैयारी नहीं की, एक तरह से एक्सटेम्पोर कह सकते हैं। ये बेसिकली वर्ड स्पीच के लिए होता है, लेकिन हम यहाँ पे क्या कह सकते हैं, विदाउट एनी प्रिपरेशन, इम्प्रॉम्प्टू और एक्सटेम्पोर आपके SSC CGL most favourite word है। ये आपके वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में पूछे जाते हैं, तो आप इसको एक बार स्क्रीनशॉट लेके टिक भी कर सकते हैं। तो क्या होता है इम्प्रॉम्प्टू और एक्सटेम्पोर विदाउट एनी प्रिपरेशन, हमारे दिमाग में कुछ आया, हमसे किसी ने कुछ पूछा, हमने ना सोचा ना उसके बारे में कोई फैक्ट पढ़ा ना कुछ, हमने डायरेक्ट जाके वो बोल दिया, उसको क्या बोलेंगे, ग्लिब लायर। ऐसे लायर जिन्होंने ना कुछ सोचा, नहीं पता तो भी कुछ उल्टा सीधा कहानी बना दी। तो सेंटेंस क्या हो जाएगा, he is a glib liar, वो ऐसा लायर है, Who could convince a fish to climb a tree, वो एक फिश को भी कन्विंस कर सकता है कि फिश से भी बोल सकता है जाओ जाके पेड़ पे चढ़ जाओ, तो क्या हो जाएगा, क्या पेड़ पे चढ़ जाएगी? नहीं। लेकिन यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि उसकी कोई तैयारी नहीं है, उसको नहीं पता है कि पेड़ पे चढ़ सकती है कि नहीं, उसके कुछ प्रिपरेशन नहीं है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, आपका इंपॉर्टेंट वर्ड क्या हो जाएगा, glib. Glib means without any preparation. तो आपको वर्ड समझ में आ रहा है, अगर समझ में आ रहा है तो लाइक करना बिल्कुल भी आप वीडियो को नहीं भूलेंगे। अब आते हैं एग्रेगियस। एग्रेगियस वर्ड वैसे आपका ग्रेगियस वर्ड बना है ग्रुप से, बट यहाँ पे क्या हो जाता है, ग्रेगियस मीन्स हो जाता है, अ, क्या बोलते हैं आपको, आउटस्टैंडिंग। एग्रेगियस मीन्स होता है आउटस्टैंडिंग, शानदार, जो बहुत ज़्यादा शानदार लायर होते हैं ना, जिसमें आपको उनका पकड़ पाना भी बहुत मुश्किल होता है। अरे इसने झूठ बोला, हमें तो पता ही नहीं चला, तो वहाँ पे क्या हो जाएगा, एग्रेगियस हो जाएगा। आप अपने क-, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे कि आप कौन से लायर है, देखते हैं किसके किसके कमेंट आते हैं, लेकिन कमेंट ज़रूर करेंगे। हाँ चलिए अच्छा देखते हैं। He is such an egregious liar, वो इस तरह का आउटस्टैंडिंग लायर है that he once claim, एक बार उसने क्लेम भी किया, क्या क्लेम किया, his goldfish was a secret agent. उसने मतलब इतने अच्छे से आपको, अ, अपनी बात प्रेजेंट की, कैसे प्रेजेंट की, क्या बोलता है वो कि मेरे पास एक फिश है, मेरे पास एक गोल्ड फिश है जो क्या है, एक सीक्रेट एजेंट है। और लोगों ने मान भी लिया क्योंकि उसका जो अपनी चीज़ों को प्रेजेंट करने का तरीका था वो कैसा था, बहुत ज़्यादा आउटस्टैंडिंग था। तो what is the meaning of egregious, outstanding, शानदार। आप उसका, उसका झूठ पकड़ भी नहीं पाए, उसने इस तरीके से अपने झूठ को बोला है कि आपने उसका झूठ पकड़ भी नहीं पाया। तो एग्रेगियस मीन्स क्या हो जाएगा, ऐसा लायर जो बहुत ज़्यादा आउटस्टैंडिंग है अपनी बातों को रखने के लिए। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं। नेक्स्ट वर्ड आपका सबसे इम्पोर्टेंट वर्ड है, आपको को टिक भी करना है, नोटोरियस। नोटोरियस वर्ड आपका बना है नोटस से, का मीन्स क्या हो जाता है, वेल नोन, मीन्स आप उसको बहुत अच्छे से जानते हो। जैसे आपने नोट्स बनाते हो, नोट्स वर्ड है, नोटिफिकेशन है, नोटेड है, ये सारे वर्ड आपकी इसी रूट वर्ड से बने हुए हैं। इस रूट से क्या बना है, वेल नोन। नोटिस मीन्स होता है जब किसी चीज़ को आप बहुत अच्छे से जानते हो। तो नोटोरियस पर्सन कैसे पर्सन हो जाते हैं आपके, नोटोरियस मीन्स होता है ऐसे पर्सन जो वेल नोन है लेकिन for bad thing, well known for bad thing, जो बुरी चीज़ों के लिए जाने जाते हैं। जैसे बोला जाता है ना, he is a, he is a liar या he is a notorious liar, we could not, uh, understand कि उसने क्या चीज़ बोली, किस तरह से अपनी चीज़ों को प्रेजेंट किया है। तो he is a notorious liar, वो कैसा लायर है, एकदम विख्यात, जैसे आप बोल सकते हो ना कि बहुत फेमस लायर है। नोटोरियस का मतलब आप एक तरह से कह सकते हो फेमस लायर है, बट फेमस जो होता है वो पॉजिटिव चीज़ों के लिए होता है और नोटोरियस जो है आपका नेगेटिव चीज़ों के लिए। एक तरह से आप कह सकते हो ये इसका एंटोनिम भी है। He is a famous liar, once he once try to convince, एक बार उसने क्या कन्व-, किसको कन्विंस कर, कन्विंस का मीन्स क्या होता है, कन्विंस का मीन्स किसी को कन्विंस करना, किसी को मनाना।
As as he could speak fluent penguin, वो क्या पेंगुइन भी बहुत अच्छे से बोल सकता है। एक बार हमको उसने इतना इस तरह से कन्विंस किया था। नोटोरियस मीन्स हो जाता है फेमस, किसी भी चीज़ के लिए फेमस होना, बट नेगेटिव या बैड थिंग्स के लिए फेमस होना। मोस्टली आपको वर्ड दिया जाता है नोटोरियस क्या होता है, बैड होते हैं, क्रिमिनल्स के लिए होता है। नेक्स्ट वर्ड की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट वर्ड है आपका कॉन्जुमेट। अभी हमने पढ़ा कॉन मीन्स क्या होता है, कॉन मीन्स आपका क्या होता है, कॉन मीन्स होता है टुगेदर विथ, साथ में क्या होता है आपका टुगेदर और विथ। जैसे हमने पढ़ा था ना कॉन्ग्रुएंस, कॉन्ग्रुएंसी, कांग्रेस, ये सारे वर्ड आपके क्या होते हैं, कौन से रिलेटेड होते हैं। और आपका समेत, इसका मीन्स होता है सबमिट से रिलेटेड, सबमिट कह सकते हो, हाईएस्ट कह सकते हो। हाईएस्ट क्या होता है, हाईएस्ट मीन्स किसी भी चीज़ का एकदम टॉप मोस्ट पॉइंट, सबसे ज़्यादा ऊपर वाला जो पॉइंट होता है। एक तरह से आप इसको समझ सकते हो कि बीइंग कॉम्प्लीशन, क्या कह सकते हो, बीइंग कॉम्प्लीशन। कॉम्प्लीशन मीन्स किसी चीज़ को कंप्लीट करना। तो अगर हम इसको एग्जाम्पल से समझें, जैसे कि अगर आप किसी माउंटेन्स पे जाते हो, आप किसी माउंटेन्स पे जाते हो तो यहाँ से चढ़ना स्टार्ट करते हो, यहाँ पे पहुँचते हो, तो ये क्या होती है, इस पॉइंट को क्या बोलते हैं, समिट ही तो बोलते हैं, चोटी बोलते हैं ना, कहते हैं ना कई बार जीएस में भी आता है शिखर वार्ता, शिखर मीन्स समिट होता है ना, यहाँ पे क्या हो जाएगा, summit means highest. Summit word आपका पेपर में भी पूछा जाता है कि समिट आपको एनो, उसमें सिनोनिम्स में दिया जाता है, मेन वर्ड आपका ये नहीं होता, तो इसका मतलब क्या होता है, top most. He is a, he is known to be a consummate liar, मतलब वो इस तरह का लायर है, अपनी बात को पूरी तरह से कंप्लीट कर लेता है। That weaving tales without hesitation, weaving means बुनना, वो जो कहानियाँ बुनता है ना, कहते हैं ना कहानियाँ बुनना, झूठ बुनना, बातें बनाना, एक तरह से आप कह सकते हो बातें बनाना, तो वहाँ पे भी क्या हो जाएगा, वेविंग टेल्स विदाउट हेजिटेशन, वो अपनी बात को इतने अच्छे से कंप्लीट कर लेता है, क्योंकि वो क्या है, कॉम्प्लीट कॉन्जुमेट लायर है, वो अपनी बात को अच्छे अच्छे से कंप्लीट कर लेता है विदाउट एनी हेजिटेशन। तो कॉन्जुमेट क्या हो जाएगा, इसका मतलब हाईएस्ट, और कॉन मीन्स क्या होता है आपका, साथ में, टुगेदर विथ। तो क्या हो गया, ऐसा लायर जो क्या है एकदम हाईएस्ट पॉइंट पर है, वो अपने झूठ बोलने की एकदम पीक पर है, उसको क्या बोलते हैं, कॉन्जुमेट लायर बोलते हैं। Let's move to next word. आपका नेक्स्ट वर्ड क्या है, नेक्स्ट वर्ड है आपका she is an incorrigible. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, आपका वर्ड है इनकॉरिजिबल। इनकॉरिजिबल मीन्स क्या होता है, पहले तो हम समझ लेते हैं कि प्रीफिक्स, सफिक्स और रूट वर्ड्स। प्रीफिक्स, सफिक्स और हमारे रूट वर्ड।
रूट वर्ड आपका वो वर्ड होता है जो मेन वर्ड होता है, जिससे वर्ड को आप डिसाइड करते हो कि क्या बोलना है। जैसे कि आपका ओमनी है, ये आपका रूट हो गया। प्रीफिक्स क्या होता है? प्री मीन्स क्या होता है? पहले, जैसे प्रिपरेशन, प्रिपेयर, प्रीपोन, ये सब क्या होता है? प्री मीन्स ही होता है पहले। जैसे बोलते हैं ना पार्टी प्रीपोन हो गई, वैसे प्रीपोन नहीं होती है, पोस्टपोन होती है, बट कई बार होता है कि हम डेट से पहले भी चीज़ें कर देते हैं। तो प्री मीन्स जो चीज़ वर्ड के रूट वर्ड के पहले लगती है उसको बोलते हैं प्रीफिक्स, और सफिक्स मीन्स जो रूट वर्ड के बाद लगता है। तो यहाँ पे आपका मेन वर्ड क्या है? कॉरिगो, और आपका प्रीफिक्स क्या लगा? इन। इन मीन्स होता है नेगेटिव। इन मीन्स क्या होता है? नेगेटिव। और कॉरिगो मीन्स होता है टू करेक्ट, टू स्ट्रेट, किसी चीज़ को स्ट्रेट करना, करेक्ट करना, रिफॉर्म करना। और इन मीन्स क्या होता है आपका? नेगेटिव, मतलब नहीं करना। तो ऐसी चीज़ जो क्या है, रिफॉर्म नहीं की जा सकती है, अनेबल टू रिफॉर्म और करेक्ट, अनेबल टू रिफॉर्म और करेक्ट। जैसे कई बार टीचर्स आपसे बोलते हैं ना कि आपकी राइटिंग तो हम भी नहीं सुधार सकते, भगवान भी नहीं सुधार सकते, आपने इतनी गंदी राइटिंग लिखी है, तो आपकी राइटिंग कैसी इनकॉरिजिबल है, जिसको सुधारा ही नहीं जा सकता, जिसका कोई रिफॉर्म ही नहीं किया जा सकता। तो यहाँ क्या हो जाएगा? इनकॉरिजिबल लायर। इन वाले जो आपके वर्ड है, एक बार मैं इसका पीडीएफ में भी कन्वर्ट करके करा दूंगी, जैसे इनकॉरिजिबल, इनवेटरेट, इस टाइप के वर्ड्स, इनका एक बार पीडीएफ में अलग से करा दूंगी, फिर भी आप देख लीजिएगा। ये आपका ssc फेवरेट वर्ड में एक और वर्ड ऐड हो जाता है, इनकॉरिजिबल लायर। तो कैसा लायर है? जो उसका जो झूठ है उसको आप सही नहीं कर सकते हो, उसको आप सुधार भी नहीं सकते हो, उसने इस लिमिट, इस लिमिट तक अपना झूठ बोलना शुरू कर दिया। She is an, an incorrigible liar. In मतलब नेगेटिव और कॉरिजिबल मतलब जिसको रिफॉर्म नहीं सु-, किया जा सकता, सुधारा नहीं जा सकता। लायर हू नेवर, जो क्या करता है, कभी नहीं, seems to tell the truth, जो कभी भी ऐसा लगता ही नहीं हमें प्रतीत भी। सी मीन्स क्या होता है? प्रतीत होना। सी मीन्स होता है दिखना, जो चीज़ आपको दिख रही है, और सी मीन्स हमको ये दिखना तो दूर की बात है, प्रतीत तक नहीं होता कि वो सच बोल रही होगी। यहाँ पे क्या हो जाएगा? She is in an incorrigible liar, ऐसी झूठी व्यक्ति है वो कि उसको हम क्या कर सकते हैं, सुधार भी नहीं सकते। Who never seems to tell the truth, जिसको लगता नहीं कि वो कभी भी सु-, सच बोलते हुए हमें दिखती भी है, प्रतीत भी होती है। तो आपका इन मीन्स क्या हो गया? नेगेटिव। और कॉरिगो मीन्स, कॉरिगो मीन्स क्या होता है? चीज़ों को करेक्ट करना, रिफॉर्म करना। करेक्ट से बना ना, करेक्ट से आप इसको रिलेट कर सकते हैं। करेक्ट मीन्स क्या होता है? सही करना। कॉरिगो मीन्स भी हो जाएगा ऐसा पर्सन जो आप, जिसको हम सुधार नहीं सकते, रिफॉर्म नहीं कर सकते। Let's move to next word. Next word है आपका इनवेटरेट। इनवेटरेट जो है आपका दो वर्ड से बना है। पहला तो आपका प्रीफिक्स है जो रूट वर्ड के स्टार्टिंग में लगता है, दूसरा वर्ड आपका मेन वर्ड है यानी रूट वर्ड है। इन मीन्स होता है नेगेटिव मतलब नहीं, और वेटस मीन्स क्या हो जाता है आपका? वेटस मीन्स होता है ओल्ड। क्या हो जाता है? ओल्ड। ऐसा पर्सन जो कोई भी कब-, काम काफ़ी लॉन्ग पीरियड से कर रहा है, सपोज वो उसकी कोई हैबिट है जो काफ़ी लंबे टाइम पीरियड से है और अनलाइकली टू चेंज।
अनलाइकली टू चेंज, जिसको वो चेंज करना भी नहीं चाहता है। लाइक मतलब पसंद करता है और अनलाइक मीन्स वो पसंद भी नहीं करता है कि नहीं ये मेरी हैबिट है, मैं इसको नहीं चेंज करना चाहता हूँ। उसको क्या बोलते हैं? वीटस। वीटस मीन्स क्या हो जाता है? मेनली आपका क्या हो जाता है? ओल्ड। जैसे आपने कई बार न्यूज़पेपर या न्यूज़ चैनल पे देखा होगा या किसी आर्टिकल में पढ़ा होगा, मोस्टली ये वर्ड यूज़ होता है veteran leader, Congress veteran leader, BJP veteran leader, SP veteran leader. ये जो आपके वेटरन लीडर मीन्स इनको क्या है? एक्सपीरियंस है। तो आप क्या बोल सकते हो, what is the synonym of veteran? Experienced. ऐसा पर्सन जिसको बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है। तो कैसे लीडर हो गए? जिनको ये काम करने का बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है। वेटरन एक्टर होते हैं जिनको एक्टिंग का बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है। वेटरन टीचर होते हैं जिनको पढ़ाने का बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस होता है। तो यहाँ पे क्या वर्ड हो जाएगा? इनवेटरेट। ऐसा पर्सन जिसको आप क्या बोलेंगे? इनवेटरेट मीन्स हो जाएगा ऐसा पर्सन जो लॉन्ग पीरियड से कोई काम कर रहा था, जिसको आप क्या कर सकते हो, वो चेंज भी नहीं होना चाहता है। तो इनवेटरेट लायर मीन्स ऐसा लायर जो काफ़ी अरसे से, काफ़ी लंबे पीरियड से झूठ बोल रहा है और जिसको आप जो आप बदलना भी नहीं चाहता। तो इस पर्सन को कैसे पढ़ेंगे? He is known around here. यहाँ पर वो कैसे जाना जाता है? As a veteran, as a veteran liar, as a veteran inveterate liar. काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस ऐसा लायर है जो क्या है, अपने आप को चेंज भी नहीं करना चाहता। Who can't seem to stop himself, मतलब उसको आप देखोगे कि वो अपने आप को रोक भी नहीं, रोकना भी नहीं चाहता। ऐसा भी नहीं प्रतीत हो रहा है कि आप उसको देख रहे हो और वो लगे कि हाँ वो तो झूठ बोलना चाह, रोकना चाहता है, लेकिन वो रोकना भी नहीं चाहता है। क्योंकि क्यों नहीं वो रोकना चाहता है? क्योंकि उसने वो काम काफ़ी लॉन्ग पीरियड से कर रखा है, उसको काफ़ी ज़्यादा उसमें समय लगा है और वो अनलाइकली टू चेंज, वो चेंज होना नहीं चाहता। तो उसको क्या बोलेंगे? वेटरेट, इनवेटरेट। इनवेटरेट का आपको वर्ड वर्ड सब्स्टिट्यूशन में अलग से भी वर्ड मिल जाता है। अगर पूछा जाए जिसको काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस हो और जो नहीं बदलना चाहता, अनलाइकली टू चेंज। जब आपको इनवेटरेट में आगे किसी भी वर्ड में इन दिखेगा, इसका मीन्स हो जाएगा उसी वर्ड का जस्ट ऑपोजिट। आपने देखा कि अगर आपको वेटरेट दिख रहा है तो आपने लॉन्ग पीरियड लगा दिया जिसको काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस है, एक्सपीरियंस पर्सन है जिसको, उसको आप बोल दोगे लॉन्ग पीरियड, तो आपने सही कर दिया। बट अगर आपने इन देखा किसी वर्ड में और साथ में आप अनलाइकली टू चेंज, हो सकता है आपको दो ऑप्शन लिख दे, एक में केवल लॉन्ग पीरियड लिख दे और एक में दोनों लिख दे, long period plus unlikely to change, तो कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा? सेकेंड वन करेक्ट हो जाएगा। आपका वेटरन का एंटोनिम और सिनोनिम भी देख लेते हैं। वेटरन का सिनोनिम तो अभी हमने पढ़ लिया, क्या होता है आपका वेटरन का सिनोनिम? एक्सपीरियंस्ड हो जाएगा। और एंटोनिम क्या हो जाएगा? आपने पढ़ा होगा नोवाइस मीन्स एक तरह से हिंदी में कह सकते हैं जो एकदम न्यूली न्यू कमर्स होते हैं ना, नौ सिखिया जिसको आप हिंदी में बोलते हो, जिसने अभी अभी चीज़ों को सीखना शुरू किया, तो क्या हो जाएगा, नोवाइस हो जाएगा, एमेच्योर हो जाएगा, जो भी उसको काम करने का कोई भी एक्सपीरियंस नहीं, उसको क्या बोलेंगे, नोवाइस या एमेच्योर। ये क्या हो जाएंगे, वेटरन के आपके ऑपोजिट हो जाएंगे। ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा वर्ड इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने इसको यहाँ पे लिख दिया। आप चाहें तो एक बार इस पेज का ही पूरी स्लाइड का आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इंपॉर्टेंट वर्ड है आपका इनवेटरेट, वेटरन, नोवाइस, एमेच्योर, ये आपके काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट वर्ड है। चलिए नेक्स्ट वर्ड देखते हैं आपका। थैंक यू क्लास, आज के लिए हम अपनी क्लास को इतना ही रखते हैं। Thank you class, thank you for watching this video. If you like this video do subscribe, share and like, and don't forget to press the bell icon. Thank you class.